नमस्कार दोस्तों, Tanmay birds and pets YouTube channel पे आप लोगों को स्वागत है। आज का टॉपिक है secret reasons for fight and solution part one. Colony में ज़्यादातर फीमेल बर्ड फाइट्स करते हैं, मेल बर्ड कम लड़ते हैं। हम लोग देखे हैं कि कॉलोनी में बजरीगर के लिए नहीं बोल रहा हूँ, सब बर्ड्स के लिए ही बोल रहा हूँ, लेकिन ज़्यादातर मैं बजरीकर को ही देखा हूँ। तो बजरीकर को दिमाग में रखते हुए मैं ये बात बोल रहा हूँ। ज़्यादातर मैंने ये इस बर्ड को मैं नोटिस किया हूँ, बाकी बर्ड भी लड़ते हैं, लेकिन जो बजरीगर को मैं जितना ज़्यादा लड़ते हुए देखे हैं, इसके बिहाफ में मैं ये मैं बात बोल रहा हूँ। ज़्यादा बीट करने से फीमेल बर्ड्स थोड़ा एंग्री टाइप का हो जाते हैं। एक जैसा काम, माने खाली मोनोटोनस एक जैसा नेस्ट बॉक्स में बैठ के अंडे देना, अंडे में, अंडे को हैच करना, ऐसे रहते रहते वो थोड़ा चिड़चिड़ा सा हो जाता है, मिजाज थोड़ा गर्म हो जाता है, बच्चे को ठीक से खिलाता नहीं है और थोड़ा बड़ा होने से क्या करते हैं ना, बच्चे को बॉक्स से निकाल देते हैं मार मार के। ये कैल्शियम न्यूट्रिशन विटामिन के अभाव से भी कभी-कभी वो, ये जो फीमेल बर्ड है वो चिड़चिड़ापन उसमें आ जाता है और बच्चे को वो मार के नेक्स्ट बॉक्स से निकाल देता है। कभी-कभी बच्चे का फेदर प्लक भी करते हैं। एज वेरी करने से भी कॉलोनी में ज़्यादा उम्र का फीमेल के साथ अगर उसी कॉलोनी में थोड़ा कम उम्र का फीमेल रहता है तो ज़्यादा उम्र का जो फीमेल है वो मारते हैं कम उम्र का फीमेल को। ये हम लोग देखे हैं। और ऐसे भी है कि सिंगल केज में आपने कोई पेयर बनाया है जिसमें एक फीमेल है जो मेल से थोड़ा ज़्यादा उम्र का है, तो देखा जाए वो फीमेल भी मेल को डोमिनेट करने का कोशिश करता है, उसको मारने का कोशिश करता है। सडनली कॉलोनी में एक नया पेयर आप छोड़ेंगे पुराना पेयर के साथ, तो उसमें जो मेल है उसमें वो मेल को दूसरा मेल भी मार सकते हैं। और ज़्यादातर वो अगर फ्रेंड्स हो भी जाए तो जो फीमेल है, ओल्ड फीमेल, नया फीमेल को सब मिलके भी मार सकते हैं, कोई एक कोई दो भी उस नया फीमेल को मार सकते हैं। खाना खाने के समय खाने का जो पॉट है उसको अपने अधिकार में लाने के लिए और पानी पीने का जो पॉट है उस, उसमें अपना अधिकार लाने के लिए कोई भी फीमेल दूसरा फीमेल को मार सकता है।
ब्रीडिंग में रहते हुए फीमेल बर्ड अपने बच्चे को ज़्यादा दिन नेक्स्ट बॉक्स में रहने नहीं देता है, उसको भी मार के निकाल देता है। ये भी एक मारने का, फाइट करने का एक उनका नेचर है। ब्रीडिंग टाइम के आगे नेक्स्ट जो नेक्स्ट बॉक्स है उसको लेके बहुत घमासान लड़ाई होता है, लहूलुहान हो जाता है, एक बजीज दूसरा बजीज को लहूलुहान कर देता है। बेस्ट पोजीशन का सबसे अच्छा नेक्स्ट बॉक्स किसको लेना है, इसको आ, वो अधिकार में किसका अधिकार में आएगा, ये लेके बहुत ज़ोर लड़ाई होता है। एक बार दूसरे बार को इंजर्ड कर देता है या दोनों बार ही इंजर्ड हो जाता है। केज से स्टिक को, केज में जो स्टिक रहता है वो स्टिक को लेके भी बहुत ज़ोर लड़ाई होता है। अच्छा स्टिक, अच्छा नेस्ट बॉक्स, ये सब अपना अधिकार में रखने के लिए मेनली फीमेल बर्ड्स ही लड़ाई करते हैं कॉलोनी में। समर के टाइम गर्मी में भी बर्ड्स को थोड़ा उसका तबीयत ठीक नहीं रहता है, उसका मिजाज भी थोड़ा गर्म हो जाता है, इसलिए भी ज़्यादा गर्मी में देखिएगा बाजीस लड़ाई कर रहा है। किसी किसी बर्ड्स को पहले से ही दिमाग में प्रॉब्लम रहता है, शरीर में प्रॉब्लम रहता है, तो वो बर्ड्स पहले से ही देखिएगा जहाँ पे जाएगा वहाँ पे ही लड़ाई कर रहा है। हमको कैसे पता चलेगा कि कॉलोनी में वही बर्ड सबसे लड़ रहा है, सबसे लड़ने के लिए वो रेडी है, तो हमको पता चल जाएगा कि ये बर्ड ही सबके साथ झमेला कर रहा है, तो हमको पता चल जाएगा इस बात में प्रॉब्लम है। ये सब पॉइंट्स हुआ कि फाइट्स का रीज़न, ये सब पॉइंट्स जो हमने बोले हैं ये सब फाइट का रीज़न है। अगले वीडियो जो आएगा उसमें सॉल्यूशन आएगा कि इसमें हम क्या-क्या करें जिससे ये फाइट्स ना हो। अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लगे तो लाइक कीजिए, दोस्तों में शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कीजिए। वीडियो में ज़्यादातर पॉइंट्स जो है कॉमन है, कुछ पॉइंट जो है वो सीक्रेट है और इसका टिप्स भी आपको मिल जाएगा नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.